प्रिय विद्यार्थियों, आज हम समाजशास्त्र की अनुसंधान पद्धतियों में सामाजिक सर्वेक्षण का अध्ययन करेंगे, जिसे हम अंग्रेजी भाषा में social survey के भी नाम से जानते हैं। सामाजिक सर्वेक्षण वैज्ञानिक अध्ययन की वह पद्धति है जिसके माध्यम से सामाजिक संबंधों की ध्यानपूर्वक जांच पड़ताल की जाती है और इस अध्ययन का उद्देश्य सामाजिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करना होता है और इसके साथ साथ सामाजिक घटनाओं का आलोचनात्मक निरीक्षण भी करना होता है। अब यदि हम सामाजिक सर्वेक्षण के अर्थ की बात करते हैं तो सामाजिक सर्वेक्षण दो शब्दों से मिलकर बना होता है। पहला सामाजिक, दूसरा सर्वेक्षण। सरल शब्दों में सामाजिक का अर्थ समाज से संबंधित होता है और समाज सामाजिक संबंधों का जाल होता है जो मानव की अंतःक्रियाओं के परिणाम होते हैं। सामाजिक संबंधों का अध्ययन प्राचीन काल से होता आ रहा है। सामाजिक सर्वेक्षण अंग्रेजी भाषा के survey का हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ निरीक्षण करना या जांच करना या देखना होता है। इस सामाजिक सर्वेक्षण में सामाजिक जीवन के किसी विशेष पक्ष, विषय, प्रसंग अथवा समस्या के संबंध में निर्भर योग्य तथ्यों व दलों के संकलन तथा विश्लेषण या निर्वाचन की प्रक्रिया से होता है, जो कि वैज्ञानिक सिद्धांतों व मान्यताओं पर आधारित होने के कारण अनुभव निष्कर्षों को निकालने में सहायक एवं उपयोगी सिद्ध होता है। इसके माध्यम से सामाजिक घटनाओं का सामान्य निरीक्षण किया जाता है। सामाजिक सर्वेक्षण से सामाजिक समस्याएं प्रकाश में आती हैं, जिससे सामाजिक समस्याओं के निराकरण में सहायता भी मिलती है।
सामाजिक सर्वेक्षण की परिभाषा देते हुए वेल्स ने बताया कि सामान्यतः सामाजिक सर्वेक्षण को किसी विशेष क्षेत्र में रहने वाले एक मानव समूह की सामाजिक संस्थाओं और क्रियाओं के अध्ययन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। इस प्रकार वेल्स ने बताया कि किसी विशिष्ट क्षेत्र में रहने वाले मानव समूहों का अध्ययन ही सामाजिक सर्वेक्षण कहलाता है। इसी प्रकार से बोगार्ट्स ने सामाजिक सर्वेक्षण की परिभाषा देते हुए बताया कि एक सामाजिक सर्वेक्षण में किसी विशेष क्षेत्र के लोगों के रहन सहन तथा कार्य करने की दशाओं में संबंधित तथ्य एकत्रित किए जाते हैं। अब हम सामाजिक सर्वेक्षण के प्रकारों का अध्ययन करेंगे। सामाजिक सर्वेक्षण के अनेक प्रकार या स्वरूप होते हैं। इनका निर्धारण सामाजिक सर्वेक्षण की प्रकृति, उद्देश्य, क्षेत्र तथा विषय वस्तु के द्वारा होता है। सामाजिक सर्वेक्षण के निम्न प्रकार होते हैं। पहला, सामान्य या विस्तृत सर्वेक्षण। इसका क्षेत्र विस्तृत तथा जनसंख्या विशाल होती है। इसमें संपूर्ण समुदाय का अध्ययन किया जाता है। दूसरा, जनगणना सर्वेक्षण। देश की जनसंख्या से संबंधित आंकड़ों की गणना करना, जैसे कि 1991 में भारत की जनसंख्या कितनी थी या सन 2011 में भारत की जनसंख्या कितनी है। इस प्रकार के सर्वेक्षण किए जाते हैं। तीसरा, निदर्शन सर्वेक्षण। जब सर्वेक्षण का क्षेत्र विस्तृत होता है तो इस विशाल भाग से प्रतिनिधि इकाइयों का चुनाव करना और उनका सर्वेक्षण करना निदर्शन सर्वेक्षण कहलाता है। चौथा, विशिष्ट या सीमित सर्वेक्षण। इसके अंतर्गत किन्हीं विशिष्ट समस्याओं को लेकर किन्हीं विशिष्ट क्षेत्रों में सर्वेक्षण किया जाता है। इस तरह से इसमें समस्या तथा क्षेत्र दोनों ही सीमित होते हैं।
पांचवा, नियमित सर्वेक्षण। ऐसे सर्वेक्षण जो निरंतर चलते रहते हैं, जैसे रिजर्व बैंक का सर्वेक्षण। छठवां, सार्वजनिक सर्वेक्षण। इसके अंतर्गत वह सूचनाएं प्राप्त करनी होती हैं जिनको किसी तरह से गुप्त नहीं रखना है। ये सूचनाएं सबके लिए होती हैं। सातवां, नगरीय सर्वेक्षण। वह सर्वेक्षण जो नगरीय जीवन की घटनाओं और समस्याओं से संबंधित होते हैं, नगरीय सर्वेक्षण कहलाते हैं। इसके साथ साथ सर्वेक्षण के प्रकारों में कार्यवाहक सर्वेक्षण, गुप्त सर्वेक्षण, ग्रामीण सर्वेक्षण, विशेष प्रकार के सर्वेक्षण, गैर सरकारी सर्वेक्षण, अर्ध सहकारी सर्वेक्षण, सरकारी सर्वेक्षण, मौलिक सर्वेक्षण इत्यादि आते हैं। सामाजिक जीवन में सामाजिक सर्वेक्षण का क्या उद्देश्य होता है एवं सामाजिक सर्वेक्षण की क्या भूमिकाएं या क्या कार्य हैं, अब हम इसी का अध्ययन करेंगे। सामाजिक सर्वेक्षण का एक विशेष उद्देश्य होता है, क्योंकि सामाजिक जीवन के विविध पहलू हैं। इन विविध पहलुओं में से कुछ ऐसे हैं जिनका अध्ययन सामाजिक सर्वेक्षण के द्वारा ही संभव होता है। सामाजिक सर्वेक्षण के उद्देश्य इस प्रकार से हैं। पहला, सामाजिक समस्याओं का अध्ययन। जीवन में अनेक समस्याएं ऐसी होती हैं जिनके बारे में स्वयं हमें जानकारी नहीं रहती है। कुछ समस्याओं के मूल कारणों का भी हमें ज्ञान नहीं रहता और इसीलिए ये जीवन के लिए अभिशाप बन जाती हैं। सामाजिक सर्वेक्षण सामाजिक जीवन से संबंधित सामाजिक समस्याओं का अध्ययन करता है। दूसरा, श्रमिकों की दशा का अध्ययन।
सामाजिक सर्वेक्षण द्वारा श्रमिक वर्ग का अध्ययन किया जाता है। आधुनिक युग में कल्याणकारी सिद्धांतों को विशेष महत्व दिया जाता है और सभी वर्गों के कल्याण के प्रयास किए जाते हैं। श्रमिकों के कल्याण के लिए भी अनेक प्रकार की योजनाओं का निर्माण किया जाता है और ये योजनाएं तभी सफल हो सकती हैं जब तक श्रमिक वर्ग के जीवन और समस्याओं की वास्तविक जानकारी न हो। सामाजिक सर्वेक्षण द्वारा श्रमिकों की वास्तविक ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। तीसरा, सामाजिक तथ्यों का संकलन। सामाजिक सर्वेक्षण का मौलिक उद्देश्य यह है कि इसके माध्यम से सामाजिक जीवन से संबंधित तथ्यों का संकलन किया जाता है। सामाजिक जीवन के विविध पहलू होते हैं। इस पद्धति के द्वारा समाज की संरचना और क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। साथ ही सामाजिक जीवन से संबंधित सूचनाएं एकत्र की जाती हैं। चौथा, सूचना प्रदान करना। अधिकांश सर्वेक्षणों का उद्देश्य किसी व्यक्ति को सूचना प्रदान करना होता है और वह व्यक्ति सरकारी विभाग का हो सकता है जो यह जानना चाहता हो कि भोजन पर कितना व्यय करते हैं, अथवा व्यापार से संबंधित हो सकता है जो यह जानना चाहता हो कि लोग कौन सी प्रक्षालक सामग्री का प्रयोग कर रहे हैं। पांचवा, सामाजिक सिद्धांतों का सत्यापन। सामाजिक तत्वों के परिवर्तन के कारण सामाजिक घटनाओं के संबंध में जिन नियमों और सिद्धांतों का निर्माण किया जाता है वे गतिशील होते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं। इसीलिए प्राचीन नियमों की परीक्षा करने की आवश्यकता का अनुभव किया जाता है। चूँकि सामाजिक सर्वेक्षण अनुसंधान की एक प्रणाली है, अतः इसके माध्यम से सामाजिक नियमों के सत्यापन की जांच की जाती है।